नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का India Jobs Hub पर। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको NHM में हुई 4100 पदों पर हुई भर्तियों के रिजल्ट के बारे में बताना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे ऊपर हेडिंग दी हुई है, आप देख रहे हैं 4100 पदों पर भर्ती का रिजल्ट अटका। तो फ्रेंड्स, NHM के थ्रू लगभग तीन माह पूर्व जिन 2700 प्लस 1400 पदों पर, यानी कि टोटल 4100 प्लस पदों पर जो एग्ज़ाम्स हुए थे जनवरी एवं फरवरी माह में, वो दो फेज में कराया गया था। पहला एग्ज़ाम 24 जनवरी 2021 को हुआ था और दूसरा एग्ज़ाम 14 फरवरी 2021 को कराया गया था। लेकिन इन जो भर्तियों के जो एग्ज़ाम्स हुए, उनका रिज़ल्ट जो कि अप्रैल माह में घोषित होने को बताया गया था, उसके बारे में अभी तक किसी भी प्रकार की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है और ना ही अभी तक कोई उनका रिजल्ट घोषित हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना जो अभी इस समय महामारी चल रही है, एक पेंडेमिक है, ऐसे में प्रदेश के जितने भी अस्पताल हैं वहाँ पर डॉक्टर्स की, स्टाफ नर्स की और तमाम तरह के मानव संसाधनों की ज़रूरत पड़ रही है। परंतु यहाँ पर NHM के थ्रू जो ये इकतालीस सौ पद भरे जाने थे, इनका रिजल्ट ना आने के कारण इन लोगों की भर्तियाँ नहीं हो पाई, जिसके कारण क्या किया गया, जिसके कारण हुआ ये कि जो भी हॉस्पिटल्स थे या जितने भी नर्सिंग होम्स थे, वहाँ पे आउटसोर्सिंग के थ्रू जो है तीन तीन माह के मतलब के लिए तीन तीन माह के लिए कर्मचारियों को नियुक्त कर दिया गया, उनकी भर्तियाँ कर ली गई। परंतु अगर यही काम NHM रिजल्ट दे देता तो मतलब हमें आउटसोर्सिंग से इन भर्तियों की ज़रूरत ना पड़ती। परंतु NHM का रिजल्ट न जारी होने के कारण उन लोगों मतलब हॉस्पिटल्स ने मानव संसाधनों की कमी को पूरा करने के लिए आउटसोर्सिंग से भर्तियाँ कर ली। और जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ एक कटिंग में दिया हुआ है, NHM में संविदा के आधार पर, संविदा के आधार पर होने जा रही डेंटिस्ट, मनोचिकित्सक, आयुष चिकित्सा अधिकारी, staff nurse, lab technician, pharmacist, x-ray technician, optometrist, physiotherapist, dental technician, yoga specialist, epidemiologist और टीबी हेल्थ विजिटर के लिए लगभग दो साल पहले, लगभग दो साल पहले इन पदों के लिए जो भर्तियां जारी की गई थी वो 2700 प्लस और 1400 प्लस थी, यानी टोटल 4100 प्लस कुछ वैकेंसीज के लिए आवेदन मांगे गए थे, जिनका एग्जाम्स जो है इसी वर्ष जनवरी पहला फ़ेज़ जनवरी में और फरवरी में यानी दो फ़ेज़ में कराया गया। पहला एग्ज़ाम 24 जनवरी 2021 को हुआ था और दूसरा 14 फरवरी 2021 को हुआ था। लेकिन इसका रिज़ल्ट उसके तीन माह बाद घोषित होना चाहिए था, लगभग अप्रैल या में आ जाना चाहिए था रिज़ल्ट, लेकिन उसका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है। तो ऐसे में जो भी आवे, जिन लोगों ने भी आवेदन किया था, उन लोगों ने एनएचएम कार्यालय में जाकर पूछताछ की है, तो वहाँ से किसी प्रकार का कोई संतोषजनक परिणाम नहीं मिला है, कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिल पा रहा है और ना ही यह क्लियर किया जा रहा है लोगों को कि हाँ कि रिज़ल्ट क्यों नहीं जारी किया गया अभी तक। ऐसे में ये लोग इधर उधर भटक रहे हैं। एनएचएम ने बताया है कि मानव संसाधन उपलब्ध कराने वाली जो कंपनी है उनकी प्राइवेट लिमिटेड से रिज़ल्ट के सैम्स करके एक कंपनी है उनकी प्राइवेट लिमिटेड से रिज़ल्ट के बारे में पूछताछ भी एनएचएम ने की है, लेकिन वहाँ से भी एनएचएम को कोई जवाब नहीं मिल पा रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है, इन लोगों के रिजल्ट्स क्यों रोके गए हैं। और ऐसे में जिन लोगों ने आवेदन किया था उन अभ्यर्थियों का कहना है कि प्रत्येक ज़िले में प्रत्येक स्वास्थ्य केंद्र केंद्रों पर अच्छे खासे मतलब मानव संसाधनों की ज़रूरत है। उन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए प्रतिदिन मानदेय के आधार पर आउटसोर्सिंग कर्मियों को नियुक्त किया जा रहा है और तीन दो तीन दो दो तीन तीन माह भर्ती उनकी की जा रही है। इसके पश्चात अभी आपने हाल ही में देखा था कि केजीएमयू केजीएमयू का एक प्रकरण आया था सामने, जिसमें कि अभी जो हाल ही में लगभग एक माह पहले इन लोगों को ज्वाइनिंग दी गई थी, भर्ती भर्तियाँ जो हुई थी उनको एक माह पहले अभी ज्वाइनिंग हुई थी और उनको ना ही वेतन दिया गया और इसी मंथ इकतीस मई को उन्हें बाहर कर दिया गया, यानी हटा दिया गया। तो ऐसे में एनएचएम और सैम्स के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क लगता है कि हाँ ये भर्तियों का रिज़ल्ट अगर क्यों नहीं जारी किया जा रहा है, ऐसा क्या है जो ये भर्तियों का एग्ज़ाम भर्तियों का एग्ज़ाम हो गया और अभी तक उसका रिज़ल्ट जारी नहीं किया गया है। और कोई भी इंफॉर्मेशन ना तो एनएचएम की वेबसाइट पर है ना सैम्स की वेबसाइट पर दिख रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए हम देखते हैं सैम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर चलकर देखते हैं कि यहाँ किसी प्रकार का कोई Notification आया है या नहीं आया है। तो चलिए हम लॉगिन करते हैं सैम्स की ऑफिशियल वेबसाइट को। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम sams dot co dot in पर लॉगिन कर चुके हैं, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रिजल्ट से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई Notification नहीं आई है। सत्ताईस सौ प्लस चौदह सौ यानी कि इकतालीस सौ प्लस वैकेंसीज की जो एग्ज़ाम होने हुए थे उसके संबंध में किसी प्रकार का कोई रिजल्ट की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं आई है। यहाँ पर आप पूरा देख सकते हैं।
यहाँ पर एक जो लास्ट में सबसे दिया हुआ यहाँ पर देख रहे हैं आप, डिटेल्स एंड ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में दिया है, बट इसके बारे में कोई रिजल्ट का Notification नहीं आया है। तो फ्रेंड्स, वैसे जो अभी एक इन्फॉर्मेशन मिल रही है उसके अकॉर्डिंग जून में इसका रिजल्ट आने की उम्मीद बताई जा रही है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, मैंने ये सर्च करके देखा है। यहाँ पर वो जो विभिन्न पोस्टें दिखा रही है, health and wellness cum community process assistant, paramedical worker, community nurse, psychiatric nurse, ETC, जो उनके पोस्ट हैं उनके जो ये चौदह सौ प्लस सत्ताईस सौ चौंसठ पोस्ट हैं, सत्ताईस सौ जो मतलब टोटल इकतालीस सौ समथिंग प्लस जो पोस्ट थी उनके जो एग्ज़ाम डेट हुई थी वो चौबीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस और उसके बाद जो फरवरी चौदह में हुआ था, उसकी जो रिजल्ट्स की रिलीज डेट दिखा रही है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली जून 2021 दिखा है टेंटेटिव डेट, मतलब जून 2021 में इसके रिजल्ट के घोषित होने की उम्मीद की जा रही है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।